तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज की वीडियो के अंदर मैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करने वाला हूं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आपकी वीडियो के ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है या फिर आपकी वीडियो के अंदर कोई ऐसा पार्ट होता है जो आप एडिट नहीं कर पाते हो या भूल जाते हो, और उस कंडीशन में जो आप अपनी वीडियो को अपलोड कर देते हो और उसके ऊपर व्यूज़ आने लग जाते हैं, तो आपको लगता है कि आप इस पार्ट को हटा दो या इसको Blur कर दो, या कोई ऐसा सॉन्ग है जो कॉपीराइटेड सॉन्ग होता है आपको वो हटाना होता है या backgorund music लगाना होता है, तो उन सब चीज़ों को आप लाइव कैसे कर सकते हो। अगर आपकी कोई वीडियो लाइव है तो उसको आप कैसे एडिट कर सकते हो, आप उसके अंदर Endscreen कैसे लगा सकते हो, तो उन सब चीज़ों के बारे में आज ये वीडियो है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को देखने के बाद आप बिल्कुल आसानी से ये सब चीज़ें कर पाओगे। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं और मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे चलते हैं, जहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें बताऊंगा। यही सारे प्रोसेस आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी कर सकते हो। वहाँ ये प्रोसेस करने के लिए आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में जाना होगा, जहाँ पे जाके आपको अपना डेस्कटॉप मोड ऑन करना होगा। उसके बाद बिल्कुल आसानी से आप ये सारे प्रोसेस मोबाइल में भी कर सकते हो। अभी मैं आपके बेटर व्यू के लिए ये सारे लैपटॉप में करूँगा। तो चलिए मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे चलते हैं। और उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले। तो अभी हम मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे आ गए हैं, जहाँ पे अभी मैं अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। और क्रोम ब्राउज़र में मैंने ऑलरेडी अपना स्टूडियो ओपन कर ही रखा है। अगर आप एक क्रिएटर हो तो आपको पता ही है कहाँ से ओपन करना है। तो अभी हम स्टूडियो में आ गए हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है कि कोई भी live video अगर आपको एडिट करनी है तो उसके लिए आपको अपने कंटेंट में जाना पड़ेगा, जहाँ पे आपकी वो वीडियो है। ये मेरी सारी वीडियोज़ हैं, इनमें से मुझे जो भी वीडियो एडिट करनी है, मैं अपना दूसरा चैनल ओपन करता हूँ जहाँ पे मैं पूरा प्रोसेस आपको बताऊँगा कि कैसे कैसे आपको ये चेंज करना है। तो अभी यहाँ पे जैसे मेरे कंटेंट में जाएंगे हम, तो यहाँ पे वीडियोस हैं, इनमें से अगर मुझे कोई भी वीडियो एडिट करनी है तो सिंपली मैं उस वीडियो के डिटेल्स पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एडिटर में जाना है। एडिटर में जाने के बाद आप यहाँ पे edit and apply elements on timeline, तो ये आएगा जब आप पहली बार वीडियो को एडिट करोगे तो, इसीलिए मैंने ये वाला ओपन किया है। तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी कुछ ऑप्शंस मिलेंगे कि Trim, Trim का तो आपको पता ही है कि आपको अगर अपनी वीडियो का कोई पार्ट काटना है live video का, तो आपको यहाँ Trim पे क्लिक करना है। ऐड Trim पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये यहाँ पे आप देख रहे हो ब्लू लाइन आ गई है। इस ब्लू लाइन के अंदर से अगर आपको कुछ भी पार्ट Trim करना है तो आपको सिंपली उसको ऐसे सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ पे स्प्लिट पे क्लिक करोगे तो आपका ये Trim हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप अपना प्रीव्यू देख सकते हो अगर आपको ये Trim करना है तो, और उसके बाद यहाँ से आपको ये Trim हो जाएगा। फिलहाल के लिए मैं इसको बैक कर देता हूँ, तो यहाँ कैंसिल पे क्लिक कर रहा हूँ मैं। उसके बाद आता है Blur। Blur में आपके यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो आपका फेस Blur का मिलेगा या आपका कोई एरिया आपको Blur करना है तो उसके ऑप्शन मिलेंगे। जैसे आप Blur पे क्लिक करोगे तो दो आगे यहाँ पे फेस Blur और कस्टम Blur। फेस Blur में तो आपको फेस जो आपका पर्सन का जो फेस है वो ब्लर हो जाएगा इसके अंदर। और कस्टम ब्लर के अंदर आप क्लिक करोगे तो आपको तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, रेक्टेंगल, ओवल, ट्रैक ऑब्जेक्ट और फिक्स ब्लर। तो आपको जो भी आपको ब्लर करनी है जगह वो आप यहाँ से क्लिक करके तो कम ज़्यादा यहाँ से आप अपना ब्लर जितना भी आपको कम ज़्यादा करना है तो आप यहाँ से वो कम ज़्यादा ब्लर कर सकते हो। जितना भी आपको यहाँ से पार्ट को ब्लर करना है वो आप यहाँ से ब्लर कर सकते हो। उसके बाद जो आपका अगला पार्ट है वो है ऑडियो। अगर आपको अपनी वीडियो के अंदर कोई भी ऑडियो लगानी है, यूट्यूब का कोई भी backgorund music लगाना है, तो आप यहाँ से वो सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप यहाँ से उसको सिलेक्ट करके ऐड पे क्लिक करोगे तो आपकी वीडियो के नीचे ऐड हो जाएगा वो। और अगर मेरी वीडियो में ऑलरेडी कोई सॉन्ग है जो यहाँ पे ऑलरेडी एडिड है तो यहाँ पे स्टार्ट पे आप क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे वो आ जाएगा। और अगर आपको यहाँ पे भी कोई फ्री म्यूजिक नहीं मिल रहा है तो आप ऑडियो लाइब्रेरी में जाके वहाँ से भी उस म्यूजिक को चेक कर सकते हो और देख सकते हो और उसके बाद उसको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। कहाँ से कहाँ तक लगाना है, यहाँ पे आपका टाइम फ्रेम आ जाएगा कि कहाँ से कहाँ तक आपको लगाना है सॉन्ग, तो यहाँ से आपका वो लग जाएगा। उसके बाद अगला हमारा ऑप्शन आता है Endscreen. Endscreen जब आप एडिट करने के लिए क्लिक करोगे तो आपके Endscreen पे फिलहाल क्या क्या चीज़ें हैं वो यहाँ पे आ जाएंगी। जैसे मेरी Endscreen पे यहाँ पे आप देख रहे हो सब्सक्राइबर है और वीडियो है। तो यहाँ पे मैं कोई और एलिमेंट अगर ऐड करना चाहूँ तो मैं इनमें से चैनल का लिंक या फिर कोई और प्लेलिस्ट या कोई और वीडियो यहाँ पे ऐड करना चाहूँ तो वो ऐड कर सकता हूँ। और यहाँ से आप अपनी टाइमिंग सेट कर सकते हो कि कितने सेकंड से कितने सेकंड तक आपको जो Endscreen है वो अपनी वीडियो के अंदर चलानी है, वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद फिर लास्ट आ जाता है आपका इंफॉर्मेशन कार्ड। इंफॉर्मेशन कार्ड अगर आपने अपनी वीडियो में डाल रखा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं डाल रखा है तो आप यहाँ से उसको डाल सकते हो और अपनी वीडियो को एडिट कर सकते हो। उसके अलावा आपने जो अपनी और वीडियो में ऑलरेडी जो आपने कार्ड लगा रखे हैं उनको अगर आपको आगे पीछे करना है, कम ज़्यादा करना है, डिलीट करना है किसी को, तो वो भी आप यहाँ से डिलीट कर सकते हो, उसका भी आपको ऑप्शन मिलता है। तो ये आपके पांच ऑप्शंस हैं जो आप यूज़ कर सकते हो। जब आपकी कोई वीडियो लाइव चली जाती है तो आप उसको Trim कर सकते हो, Blur कर सकते हो, उसके अलावा उसकी ऑडियो जो backgorund music है वो चेंज कर सकते हो, Endscreen लगा सकते हो, इन्फॉर्मेशन कार्ड लगा सकते हो। हाँ, एक चीज़ है कि आप कोई नई वीडियो या ऑडियो इसके अंदर ऐड नहीं कर सकते हो। तो ये पांच चीज़ें हैं जो आप यूज़ कर सकते हो अपनी वीडियो के अंदर, ऐड कर सकते हो या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, जो भी आपको करना है। तो इन पांच चीज़ों में से ही आप कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप चाहो कि आप अपनी वीडियो के अंदर कोई एक्स्ट्रा ऑडियो ऐड करना चाहते हो या फिर उसके अलावा आपका कोई पार्ट है जो आप छूट गया है वो आप इसके अंदर लगाना चाहते हो, तो वो सब आप इसके अंदर नहीं कर पाओगे। आपके इसके अंदर सिर्फ यही ऑप्शन है, इनके थ्रू आप अगर अपनी वीडियो का एडिट करना चाहते हो, आपसे कोई गलती हो गई, या फिर इसके अंदर एक और ऑप्शन आता है जब आपका कोई कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है किसी म्यूजिक का, तो वो आपका उसी वीडियो के वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा। आप चाहो तो उसको उतने पार्ट को म्यूट कर सकते हो या फिर उसके अंदर से वो सॉन्ग, सिर्फ सॉन्ग हटा सकते हो। वो अभी इनका बीटा वर्जन में है लेकिन वो यूज़ हो रहा है यूट्यूब के ऊपर, आप वो सॉन्ग सॉन्ग वहाँ से हटा सकते हो और उसके अलावा उस पूरे पार्ट को भी आप म्यूट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। तो ये आपका उस कंडीशन में बहुत ज़्यादा काम आता है जब आपकी अगर किसी वीडियो के अंदर आपने कोई सॉन्ग लगा दिया है और बाद में अगर आपको डिलीट करना है लेकिन आप पूरी वीडियो नहीं डिलीट करना चाहते हो तो उस कंडीशन में आप ये सब चीज़ें यूज कर सकते हो। आई होप आपको सारे स्टेप समझ आए होंगे। अगर आपकी अभी भी कोई क्वेरी है तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हो, हम आपका रिप्लाई ज़रूर देंगे। और उसके अलावा आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, जहाँ पे मैं आपका रिप्लाई ज़रूर ज़रूर दूंगा। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।